तो हलो गैज, वेलकम बैक तो माई YouTube चैनल, मैं नाम है अनीश और आप देख रहे हैं डेली डूट्स, तो गैज आपको मेरे YouTube चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत है, आज मैं कुछ बहुती खास लेकर आया हूँ, बात करेंगे नीमू के प्लांट के केर के बारे में, आने वाले हैं कि कैसे रिपोर्टिंग करें जिससे कि आपको फ्रूटिंग सचे मिलते रहे और पेड़ आपका जो है, वो सालो साल तक चलते रहे, तो इसी के बारे में आज होने वाला है वीडियो तो वीडियो को लास देखना बिलकुमत बूलिएगा, अगर आप में चैन दिखाने वाले हैं इस वीडियो में कि फ्रूट प्लांट्स की पॉटिंग कैसी करी जाए और उसमें क्या क्या चीजें आप डाल सकते हो, और क्या राइट तरीका है, कितना नीचा लगाना है, क्या पॉटिंग मिक्षर बनाना है और क्या करनी है, और इससे रिजल्ट अच हो जाता वीडियो के लिए तो 18 इंच में करके दिखा रहा हूं आप ऐसा भी कर सकते हैं कि आप साल दो साल के लिए छोड़ा चोटे पॉट में लगा दीजे एंदेन मेभी आफ्टर कपल अफ यर्द यू विल शिफ्टिट यू शिफ्टिट इन बिगर पॉट तो आज इस हमें मैक शोर करना है कि नीचे हमने इसको होस कsels कर लिये हमें हमें आ उटलेट के लिए पानी का ऊटलेट अग्छा रहा है उसलिए हमने देखी का फी सारे होस की पानी काहीं दो हो ठीक है तो यह हम लास्ट में सबसे पहले इसंके बाद हमने लेने हैं यह टोटे वेशा इसको हमने ठोड़ा था छान लिया है, गादेंस वाइल को, कि इसमें कोई भी कंकड पथर ना हो, कोई मल्बा ना हो, और यह बिल्कल फ्रेश जो है, गादेंस वाइल हमने लिये, उसके बाद हमने लिया है सर कोको पीट, इसको हमने बिगो पानी में भीओ लिए और इसको तो इसके अंदर जितने भी कोई केमिकल्स वगरा होंगे वो सब निकल जाएंगे और फ्रेश को को पीट रहे जाएगे अपकी उसके बाद लिए सब ने प्योर वर्मी कंपोस यह हमारी वर्मी कंपोस है प्रिया नर्सरी की इसमें यह नीम ट्रिटेड है और इसमें थोड़ा में यूज़ने के लिए पर्लाइट है और कई जगा बजार में ससा मिल जाता है तो वह इंडस्टियल पर्लाइट होता है जो फेक्टरी वगरा में यूज़ता है वह हमें नहीं लेना है वह ध्यान रखना है यह नैचुरल मिनरल नूट्रियंट है बेसिकली आप कह सकते हो इस दो रिलीजिंग फटिलाइजर आने वाले छे साल साल तक यह नूट्रिशन प्लान को प्रवाइब करते रहता है दूसरा नमी बनाके रखता है तो बोन मील ने लिए बजार में बहुत नकली आ रहा है तो यह हम जो है लाइसेंस बूचर खाने से प्रॉपर यह बोन मील मंगवाते हैं पूरा ट्रक और इसमें आप देखेंगे बिल्कुल प्योर बोन मील है इसे कैल्चिम मिलता है यह यह इसमें बोन के साथ और भी चीज़ें मिक्स होती है और इसको इससे हमारे को फॉस्फोरस मिलता है फिर हमने सर फंगी साइड लिया है साफ का यह साफ का कम ओक तक कि फंगस से प्रोटेक्शन के लिए मपहल है है फिर शर हमने थोड़ी सी नीव खली लिए यह यह भी हम पॉर्टिंग मिच्चर में इसको यूई सर्ये ठिक कर उने लिए और यह आप कहें हैं अंदर जो हों से इसमें हमने ठीक कर ड़े डाल दिया लास्ट में यह जो है मिट्टी से जाम ना हो इसके लिए हम होल्स को सब पर ठिककर डाल रहें इसमें कोई कंजूसी नहीं करनी है जितना आप डालेंगे उतना आपका अच्छा नीचे ड्रेनेज रहेगा बेसिकली परपस होता है कि नीचे मिट्टी बैठके और यह होल्स को जाम ना कर दे सर यह देखिए जो हमारा यह 18 इंच का गमला है इसको भरने के लिए हमारे को ऐसे दो तसले लगेंगे तो यह हम इसको यहां पर मिक्स करके आपको दिखाते है इसको इसको अब यह हमने दो तसला अंदाजे से पोटिंग स्वाइल ले लिया है ठीक है सर अब सारे इसमें थोड़ा सा डाल देंगे ताकि मालीज अगर मिट्टी में हमारे कोई फंगस है तो फंगस जो है हमारे प्लांट को डेमेज ना करे हमने डाल दिया है उसके बाद देखिए हमने यह परलाइट ले ले लेते अंजादे से हम इसमें दो मुठी पूरी भर के परला परमी यह हम इसको खुब सारा डालें गे सकते हैं यह काव डंग से ही मनता है उसमें सिरफ वर्मी कंपोस हो जाता है जो प्योड़ा से नीम खली मिक्स करते हैं वह वी फंगस के लिए तो देखिए हमने इसमें ठीक है سर तो यह क्रीब आधा तसला हमने वर्मी कंपोस ले ल इसमें कोकोपीट से एरिएशन रहेगी, प्लांट्स की रूट्स चलने में हेल्प रहेगी, मौश्यर बना रहेगा, पानी की रिक्वार्मेंट कम हो जाती है, और एरिएशन रहती है सर सबसे बढ़िया, अब देखे जर ये है आपका नीम खली, नीम खली हम एक मुठी को फि फिलाके डाल देते हैं, यह हमने एक मुठी डाल दिया, और एक और डाल देते हैं छोटा सा, खाद में बस यह देखना है सर, जो भी आप फर्टिलाइजर जब भी डालें, तो उसमें देख लें की एगरो मिल है, हमें देखना है कि एक दम से हम बहुत जादा खाद ना डाल कि फ्रिक्वेंटली डालते रहेंगे तो भी चलेगा, यह देखे जर इसको ऐसे अच्छी तान आपने सब मिक्स कर लेना है, मेक शोर कि सब चीज में प्रॉपली मिक्स हो गई है, ठीक है यह देखे यह जो बड़े बड़े आपके मिट्टी के पीसे इसको हाँ से तोड़ इसका हाइस्सेर तो यह साइड वे आजाते हैं इनको सबकी अपने हाट से तोल लिया, यह मिक्स हो गया अब इसको हम इसकी हाँ मिक्षर हम पॉट में भरेंगे हाफ मिक्षर भरेंगे उसके बाद प्लान्च लगाएंगे बदेखे है कि हाल बर गया है आप इसको हम यह रो इसको ज्यादा छेडना नहीं है प्लांट को अभी हम इसकी जो रूट्स है उससे आसपा से मित्टी अलग कर लेंगे ऐसे मार के अब यह हमने डाल दिया इसको इसमें निचे अब देखे यह हमने थोड़ा देख लेना है कि इसकी हाइट हमें ज्यादा नीचे ना हो जादा उ तो थोड़ी रखनी है यह देखे सर इसको हमने उपर से करीब तीन इंच छोड़ दिया और अभी हम पानी डालें गया तो थोड़ी सी और मिट्टी निचे सेटल हो जाएगी तो करीब हमने चार इंच जगा छोड़ देते हैं अब यह देखे यह हमारा हो गया मेरे प्लांटेसन को डबा दीजिए इसमें ष्कलिये भर नगा जो भर यह व्लिशाड़ भर नगाओ है कि यह दो प्लांटेशनल्स खुटी एप दूप मे रखने से शक लांले और उसके बाद अपको खुली दूप में निकालिये जितनी दूप मेलेगी उतना चछा चलेगा और पानी का जो है वो आपको ध्यान रखना है कि अलड़ी ये मिटी को आपने देख लीजे उंगली इंसर्ट करके इतनी फिंगर अगर आपकी ड्राय रहती है तो आपने इस पर पानी डालना है बार बार गीले कंदर आप पानी डालेंगे तो रूट रोटिंग हो जाएगी नहीं मिलते हैं अगर बाई करना है तो आप विजिट करके ये प्लांट्स बाई कर सकते हैं तो गाईज ये रिपोर्टिंग की का वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरू बताएगा अगर पसंद आया तो प्लीज यहां तक देखा है तो एक लाइक करके जरू और फिर मिलते हैं बहुत ही जल्दी नेक्श वीडियो में तब तक के लिए टेक कियर नमस्कार